वेलकम टू लेर्ण एंफन तो बच्चो सीबसी का मैथ का एक्जाम है बच्चे एक्जाम सेंटर में हैं पेपर दे रहे हैं और जैसा ही वो बच्चे बाहार निकलेंगे तो हम उनके रियक्शन्स लें उनका पेपर कैसा गया कितने कोश्चिन छोड़ के आए कितने गर के तो बीस मिनिट पहले हुआ चलो वैलन गुड आर अच्छा बात बता हो कितना एक्सपेक्ट कर दो किसा प्लस सबसे पहले नाम बता हो में नम से यह से कहां से आयो मैं गुरूराम से गुरूराम से यह पहला सवाल यह है कि आपका पेपर गाइसा गया पेपर तो बढ़िया ग अब जी चलो डाउटनट को फॉलो करते हो यह सारी कुछन में इससे में ने करें अच्छा जी चलो थैंक यू पहले तो दोस्ता अपना नाम मतों मेरा नाम मकाश है कहां से आयो सरोसतीन ग्लेव सवाल यह है कि पेपर कैसा गया प्र ठीक था मतलब डिफिकल्ड नहीं था त अब नाम मतों मेरा पूरा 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 बिल्कुल चलिए कितना स्कॉर हो सकता है 90 प्लस 90 प्लस चलिए best of luck सबसे पहले नाम मताई है कि मांशी कहां से आयो आप शादा इंटिनाशनल स्कूल पेपर आपका कैसा गया नॉर्मल था नॉर्मल था जादा टफ नहीं था लेंदी बहुत था लेंदी बहुत था लेंदी बहुत जादा था अच्छा कितने सवाल क कितने छोड़े हैं टोटल की हैं टोटल की हैं कितना स्कूर हो सलता है स्कूर अप्रॉक्स 75 75 प्लस है चलिए थैंक्यों best of luck सबसे पहले तो अपना नाम मताई है प्रक्खर कहां से आए आप मैं दमोरे स्कूल से आपका कैसा गया पेपर मेरा बॉल चा गया पेपर इस बार क काफी चला करके मैं खुछ हूँ अच्छा नियुमेरिकल में से आए सारे करें अपने चोड़के हैं मैंने सारे करें इंटीग्रेशन का बस एक कॉश्चन जो था वो थोड़ा सा टफ था बट उसके लाबा पूरा पेपर आइवोट से ओवराल इजी था चलिए कितना स्कू लेंदी था पेपर मतलब लास्ट में छूटने के चांसे थे चोड़के नहीं आयूं लास्ट का क्वेश्चन में के स्टेडी का थोड़ा सा लग राए कि छूट जाएगा पितना एक्सपेक्ट करते हो मां तो यह कुछ बच्चे थे जिन्हों ने अपने अपने रियक्शन्स दिये और नेक्स्ट पेपर की तयारी के लिए बने रहे हैं लैने फन के साथ थैंक यू